नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 6.2 का प्रश्न चार हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है, पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के एक वृत्त पर ऐसी दो स्पर्श रेखाएँ खींचिए जो परस्पर 60 डिग्री के कोण पर झुकी हों। तो बच्चों, मैं आपको पहले रफ करके दिखा देता हूँ कि इस प्रश्न में हमें असल में करना क्या है। देखिए बच्चों, हमें इस प्रकार से एक वृत्त दिया गया है, इसकी जो त्रिज्या है वह पाँच सेंटीमीटर है, पाँच सेंटीमीटर। इस पर हमें कोई दो स्पर्श रेखाएँ ऐसी खींचनी है इस प्रकार से कि इनका आपस का जो कोण है यह साठ डिग्री हो, ये साठ डिग्री हो। तो हम इसके लिए बच्चों क्या करेंगे, यदि ये केंद्र है वृत्त का तो इसको इस प्रकार से यहाँ हमें पता है स्पर्श रेखा वृत्त की त्रिज्या के साथ 90 डिग्री का कोण बनाती है, तो इसी प्रकार ये 90 होगा, ऐसे ये स्पर्श रेखा है और यह त्रिज्या है तो ये भी 90 होगा। अब आप ये चतुर्भुज देखिए, ये वाला, ये चतुर्भुज जो है ये इसको देखेगा, इस चतुर्भुज में एक कोण, दो कोण, तीन कोण और ये है चौथा कोण। यदि ये 60 है, ये 90 है, ये 90 है, तो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है 360 डिग्री। तो 90 प्लस 90 कितना आ गया, 180, 180 और 60 कितना आ गया, दो सौ, तीन सौ, सॉरी, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस। अगर चारों कोणों का योग 360 हो, तीन कोणों का योग 240 है, तो चौथे कोण का योग कितना होगा, 360 में से इन तीनों का योग यानी कि 240 माइनस कर देंगे, तो 360 में से 240 माइनस करने पर हमें प्राप्त होगा 120 डिग्री। इसका मतलब ये जो बीच वाला कोण है यह 120 डिग्री है। अब हमें इसमें करना कैसे है, सबसे पहले हम एक वृत्त बनाएँगे, उसके बाद इसकी दो त्रिज्याएँ बनाएँगे जिनका आपस में बीच का कोण 120 डिग्री होगा, दोनों से 90 डिग्री बना देंगे, जहाँ वो मिलेगा वह बाह्य बिंदु होगा। इस प्रकार से ये दो स्पर्श रेखाएँ बनेंगी। आइए हम इसे करके देखते हैं। सबसे पहले बच्चों हमें वृत्त की त्रिज्या खींचनी है 5 सेंटीमीटर। तो मान लेते हैं ये इसका केंद्र होगा इस प्रकार से, तो यह वृत्त की त्रिज्या आ गई है 5 सेंटीमीटर की। यह वृत्त का केंद्र मान लेते हैं, इसको पॉइंट ए बी सी कुछ भी हम मान लेते हैं। अब हम इस वृत्त पर, इस त्रिज्या पर वृत्त खींचेंगे।
तो इसको केंद्र माना है। जितनी ये त्रिज्या है इतनी कंपास खोलने के बाद, प्रकार खोलने के बाद ये हमने इस पर वृत्त बनाया है। ठीक है बच्चों, अब हमें क्या करना है, यहां पर इस त्रिज्या के साथ 120 डिग्री का एक कोण बनाना है। तो उसके लिए हम डी का भी प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, ये देखिए डी मैं इस पर, मैं इस तरफ को बनाना चाहता हूं क्योंकि यहां को मेरे पास जगह है सारा प्रश्न या सारा रचना करने के लिए। तो मैं इधर को देखिए, हम इस पेपर को उल्टा घुमाते हैं ताकि आपको देखना आसान रहे। ये डी को मैं इस लाइन के हिसाब से रखूंगा, बिल्कुल लाइन के साथ लाइन मिलाकर। ये आ गया शून्य डिग्री। शून्य डिग्री के हिसाब से 10, 20, 30, 40 करते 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 ये आएगा 120 डिग्री यहां पर। तो इस 120 डिग्री पर हम एक निशान लगा लेते हैं ये, और इसे केंद्र के साथ ज्वाइन कर देते हैं। इसका मतलब ये दो त्रिज्याओं के बीच में यह जो कोण आया है यह 120 डिग्री का आया है। अब हमने क्या किया था बच्चों, 120 डिग्री इन त्रिज्याओं से 90 डिग्री और यहां से 90 डिग्री खींच देंगे। ठीक है बच्चों, तो सबसे पहले मैं प्रकार लूंगा और इस बिंदु पर 90 डिग्री का कोण बनाऊंगा। आप जानते हैं प्रकार से 90 डिग्री का कोण खींचना, छोटी से छोटी त्रिज्या लेकर और एक चाप इतनी ही त्रिज्या के साथ यहां से एक चाप जहां ये मिल रहा है उस बिंदु से एक और चाप और एक चाप इधर ऊपर और इस बिंदु से एक चाप इधर ऊपर, जहां ये दोनों चापें मिल रही हैं इस केंद्र से इसे हम आगे बढ़ा देंगे। ठीक है बच्चों, तो इसे हम डॉटेड के बजाय चलो सीधी रेखा ही ले लेते हैं। ये आ गई सीधी रेखा। इसी प्रकार से बच्चों इस बिंदु पर भी हम 90 डिग्री लेंगे, तो हम इसको थोड़ा सा घुमा लेते हैं और फिर से वैसे ही प्रकार की मदद से हम 90 डिग्री का कोण बनाएंगे। यहां पर प्रकार रखी और थोड़ी सी प्रकार खोलकर और एक चाप, इसके बाद यहां से रखकर एक चाप और इस बिंदु पर रखकर एक और चाप, और यहां से ऊपर की तरफ और यहां से भी ऊपर की तरफ।
ये आपस में नहीं मिली तो इसको थोड़ा और आगे बढ़ा देते हैं। जहाँ ये मिल रही हैं, इसे हम फुट्टे की मदद से बच्चों, इस बिंदु से इस चाप को आगे की तरफ़, जहाँ ये मिल रहा है, इन्हें आपस में आगे बढ़ा देंगे। तो देखिए, ये आगे जाकर यह वाली 90 डिग्री का कोण और यह वाला 90 डिग्री का कोण इस बिंदु पर मिल रहे हैं। मान लेते हैं इस बिंदु को P, तो इस बिंदु का नाम रख देते हैं B। तो PA और PB ये दो इस वृत्त के लिए स्पर्श रेखाएँ हैं। और यदि हम चाहें तो D से माप भी सकते हैं, इनके बीच का जो कोण है वह 60 डिग्री आना चाहिए। तो देखिए बच्चों, जब हम D यहाँ रखेंगे, ठीक है, तो ये 60 डिग्री ही आ रहा है। तो इसका मतलब है हमारी जो रचना है वह ठीक है, ये 60 डिग्री का कोण आया है। तो देखा बच्चों, इस प्रकार से हमने इस रचना के माध्यम से इस वृत्त की दो स्पर्श रेखाएँ इस प्रकार की बनाई हैं जो आपस में 60 डिग्री पर झुकी हुई हैं। अब यदि आपको इस रचना के स्टेप्स लिखने हो तो क्या लिखोगे बच्चों? सबसे पहले एक रेखाखंड OA बराबर पांच सेंटीमीटर बनाया जो कि वृत्त की त्रिज्या थी। उसके बाद O को केंद्र मानकर OA को त्रिज्या मानकर हमने एक वृत्त बनाया। इसके पश्चात हमने O पर कोण AOB 60 डिग्री बनाया, सॉरी 120 डिग्री बनाया, और जहाँ पर वह वृत्त को टच कर रहा था, प्रतिच्छेद कर रहा था कोण, उसे बिंदु B माना। अब बिंदु A और बिंदु B पर हमने 90 डिग्री के कोण बनाए। जहाँ पर ये दोनों कोण आपस में प्रतिच्छेद कर रहे थे उस बिंदु का नाम लिया P। तो बिंदु P पर जो कोण बनेगा, कोण APB, कोण APB, यह 60 डिग्री हमने D के साथ मेजर करके चेक भी किया है। तो ये है इस रचना के सारे स्टेप्स। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को समझने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर बाकी वीडियोस को देखकर उन्हें अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।